हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे सेंटेंस होते क्या हैं, किस प्रकार से उनका यूज़ होता है, उनका मतलब क्या होता है, ठीक है। उससे आगे हम क्लास में जाने सेंटेंस स्ट्रक्चर के आधार पर किस तरह से डिवाइड होते हैं। तो हम शुरू करते हैं अपना lecture. Sentence sentence a sentence is a meaningful arrangement of words. Sentence जो ऐसा नहीं है कि आप कुछ वर्ड यूज़ कर लें, ठीक है, और वो सेंटेंस बन जाए, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। वो क्या होता है, मीनिंगफुल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स होता है। मतलब आप जब तक वर्डों को मीनिंगफुल अरेंज ना करेंगे वो सेंटेंस नहीं कहलाया जाएगा ना। सब्जेक्ट होता है, a subject is what we talk about. Subject क्या होता है, सब्जेक्ट जिसके बारे में कुछ कहा या बताया जा रहा होता है वो सब्जेक्ट होता है। लोगों की गलतफहमी थी कि सब्जेक्ट क्या होता था, लोग बोलते थे सब्जेक्ट डूअर होता है, सब्जेक्ट रिसीवर होता है, ऐसा कुछ नहीं होता। सब्जेक्ट क्या होता है, जिसके बारे में कुछ कहा या बताया जा रहा हो वो क्या होता है, हमारा सब्जेक्ट होता है। यही चीज़ हम देख रहे हैं कि a subject is what we talk about, जिसके बारे में कुछ कहा या बताया जा रहा हो वो सब्जेक्ट होता है। प्रेडिकेट क्या होता है, a predicate is what is told about the subject. Predicate वो होता है जो सब्जेक्ट के बारे में कुछ बता रहा हो। तो हमें इस दोनों में डिफरेंस समझना है। क्या समझना है, सब्जेक्ट क्या होता है, जिसके बारे में कुछ कहा या बताया जा रहा होता है वो क्या होता है, हमारा सब्जेक्ट होता है। प्रेडिकेट क्या होता है, जो सब्जेक्ट के बारे में बताए, सब्जेक्ट के बारे में बताए वो क्या होता है, प्रेडिकेट होता है। नीचे हम जानते हैं कुछ एग्जाम्पल से, they will help you. They हमारे यहाँ पे क्या हो गया, दे इसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया। विल हेल्प यू ये बता रहा है कि वो सब्जेक्ट क्या क्या कर रहा है, ठीक है, सब्जेक्ट के बारे में विल हेल्प यू बता रहा है, दे विल हेल्प यू, ठीक है। नीचे भी देखते हैं, ही क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, ही की ही हमारा सब्जेक्ट हो गया, इज प्लेइंग फुटबॉल, ठीक है, इज प्लेइंग फुटबॉल। ही के बारे में कौन बता रहा है, इज प्लेइंग फुटबॉल बता रहा है। ही क्या करता है, ही प्लेइंग फुटबॉल, ठीक है, वह फुटबॉल खेल रहा है, ठीक है। तो ही के बारे में कौन बता रहा है, ये प्रेडिकेट बता रहा है। तो याद रखना कि जो सब्जेक्ट होता है उसको छोड़ के जितनी भी चीज़ें होती हैं, जो सब्जेक्ट होता है उसको छोड़ के जितनी भी बाकी की चीज़ें बचती हैं उसे क्या बोलते हैं हम, प्रेडिकेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रेडिकेट होती हैं या प्रेडिकेट बोलते हैं। अगर कोई पूछे प्रेडिकेट होती क्या है, तो हम क्या बोलेंगे, सब्जेक्ट को छोड़ के जितनी भी चीज़ें होती हैं वो प्रेडिकेट होती हैं। और बोलता है प्रेडिकेट होता क्या है, तो प्रेडिकेट क्या होता है, जो सब्जेक्ट के बारे में हमें कुछ बताता है, ठीक है। नीचे भी हम देखते हैं, राम क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया, उसको छोड़ के कितनी चीज़ें बची, is eating a mango, Ram आम खा रहा है, ठीक है, ये हमारा प्रेडिकेट हो गया। अब हमने बोला सब राम क्या हो गया हमारा, जिसके बारे में कुछ कहा या बताया जा रहा हो, राम हो गया। इज ईटिंग अ मैंगो क्या हो गया, जो राम के बारे में बता रहा है, राम क्या कर रहा है, राम आम खा रहा है, ठीक है। सचिन क्या हो गया, सचिन भी हमारा सब्जेक्ट हो गया, उसको छोड़ के बाकी चीज़ें क्या है हमारी, वो प्रेडिकेट है। सचिन हमारा सब्जेक्ट है जिसके बारे में कुछ कहा या बताया जा रहा हो। इज अ क्रिकेटर, ये क्या बोल रहा है, ये इसके बारे में बता रहा है, जो प्रेडिकेट है वो किसके बारे में बताता है, वो सचिन के बारे में बताता है, ठीक है। अब हम हमने बोला था कि सेंटेंस जो होता है एक मीनिंगफुल अरेंजमेंट होती है वर्डों की। ऐसा नहीं है कि कोई भी हम वर्ड दो चार वर्ड ला देंगे और वो सेंटेंस का है, नहीं। तो हमने बोला सेंटेंस हमारे कैसे कैसे डिवाइड होते हैं, English में हम कैसे कैटेगराइज करते हैं वो हम जानेंगे। तो हमने बोला सेंटेंस जो होता है वो हम दो तरह से कैटेगराइज करते हैं, दो तरह से मिलकर बने होते हैं। अगर इन दोनों में से कोई सी भी चीज़ गलत होती है तो हमारा सेंटेंस गलत होता है, जो हमारे कॉम्पिटिटिव लेवल के पेपरों में आता है। सेंटेंस हमारा एक तो मिला होता है वर्ड से मिलके, किससे मिलके मिला होता है, वर्ड से मिलके, ठीक है। दूसरा मिला होता है मीनिंग से मिलके, किससे मिला होता है, मीनिंग से मिलके। वर्ड्स का मतलब क्या होता है, ये होता है हाउ का रिप्लाई। किसका रिप्लाई होता है, हाउ का। जैसे हम बोलते हैं कि वर्ड्स, जैसे हमने कोई सेंटेंस लिखा he is playing a football, ठीक, he is playing a football, ये हमने इसमें वर्ड्स डाले हैं, तो उसको वर्ड्स को क्या बोलते हैं हम, ग्रामर बोलते हैं। जिस कैसे, हाउ, कैसे वो जो सेंटेंस है वो कैसे बना है, ठीक है, वो वर्ड से मिला है, वर्ड से मिलकर बना है, वो ग्रामर से मिलकर बना है। तो वर्ड्स क्या होते हैं, ये हाउ का रिप्लाई होते हैं, मतलब ग्रामर होती है। कुल मिला के जो वर्ड्स होते हैं वो क्या होते हैं, ग्रामर होती है। जो मीनिंग होता है वो व्हाट का रिप्लाई होते हैं। किसका रिप्लाई होता है, क्या का रिप्लाई, मतलब वह क्या कर रहा है, ठीक है। ये कॉन्टेक्स्ट होता है, उसका कॉमन सेंस होती है। तो हमने बोला जो सेंटेंस होता है वो वर्ड्स मतलब ग्रामर या फिर मीनिंग, मतलब कॉन्टेक्स्ट, कॉमन सेंस, या आप इसको बोल सकते हो फीलिंग बोल सकते हो, भावनाएं बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, मतलब जो उसका आप अर्थ समझते हो, जो भी उस सेंटेंस लिखा हो। एक तो ग्रामर लिख दिया, जो उसकी ग्रामर के भी उसमें हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, मेन वर्ब क्या आएगी, वो हो गया। उसके बाद में आप उसकी क्या फीलिंग समझ रहे हो, क्या भावना समझ रहे हो, वो होती है मीनिंग। अगर ये दोनों चीज़ें सही होती हैं तभी हमारा सेंटेंस गलत सही है। अगर इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ गलत होगी तो हमारा सेंटेंस गलत होगा। जैसे नीचे देखते हैं, हमने बोला सेंटेंस अगर हमारा वर्ड सही है लेकिन मीनिंग हमारा क्या है, गलत है, तो हमारा सेंटेंस क्या होगा, गलत होगा। दूसरा हम देखते हैं, अब हमने बोला वर्ड हमारा जो है गलत है लेकिन मीनिंग हमारा किसी भी सेंटेंस का सही है, तो हमारा सेंटेंस भी क्या होगा, गलत होगा। सेंटेंस कब सही हो सकता है, जब हमारा जो वर्ड्स है वो भी सही हो और मीनिंग है वो भी सही हो, तो हमारा सेंटेंस क्या होगा, हंड्रेड परसेंट ट्रू होगा। अब नीचे हम एग्जाम्पल से कुछ जान लेते हैं, हमने ये ऊपर क्या डिस्कस रहा है। जैसे हमने बोला दे हमारा क्या हो गया, दे हो गया हमारा सब्जेक्ट हो गया, किल्ड क्या हो गया, मेन वर्ब हो गया, दे किल्ड हुम, हम आगे पढ़ेंगे हुम व्हाट ये ऑब्जेक्ट होते हैं, लेकिन अभी हम यहाँ जान लें दे किल्ड हुम, और हुम का रिप्लाई क्या होता है हमारा, होता है ऑब्जेक्ट। हुम का रिप्लाई क्या होता है हमारा, ऑब्जेक्ट होता है। तो they killed whom, they killed he, उन्हें, उन्होंने किसे मारा, उन्होंने उसे मारा, ठीक है। ये हमारा अभी तो सही लग रहा है, लेकिन हमने क्या बोला, जो सब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्टिव केस में होना चाहिए, लेकिन जो ऑब्जेक्ट होता है वो कौन से केस में होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस में। लेकिन यहाँ पे क्या है हमारा, सब्जेक्टिव केस है, क्योंकि क्या होता है हमारा, जो सब्जेक्टिव केस होता है और जो हमारा ऑब्जेक्टिव केस होता है, ही का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, हिम होता है। वी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, अस होता है। सी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, हर होता है और बाकी हम आगे डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ें थी इसलिए आगे कर, अभी करवा दी है, लेकिन आगे भी हम डिस्कस करेंगे। मेन तो ये प्रोनाउन में डिस्कस होंगी, नहीं तो आगे डिस्कस होंगी। तो हमें देखें ये हमारा सब्जेक्ट हो गया जो सब्जेक्टिव केस में बिल्कुल, लेकिन ये जो ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस में है नहीं, तो हम इसे किसमें लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव केस में लिखेंगे। तो हमने क्या लिखा है इसे, हिम, दे किल्ड हिम। नीचे देखते हैं इसमें क्या गलत था, इसमें सेंटेंस सही था या ग्रामर सही थी। हमने बोला इसमें ये सेंटेंस तो ना, सेंटेंस तो गलत ही था। क्यों गलत था कि भाई जो वर्ड है वो तो इसके गलत ही है, मीनिंग सही हो ना हो, ठीक है, मीनिंग तो हमारा सही था, they killed him, they killed he, दोनों के मीनिंग सेम ही आ रहे हैं, लेकिन जो हमारा जो वर्ड था वो गलत था। क्या गलत था इसमें, हमारा वर्ड गलत था। क्यों वर्ड वर्ड गलत था, मतलब वर्ड का मतलब ग्रामर गलत थी। ग्रामर मतलब जो हमारा ऑब्जेक्टिव केस था वो सब्जेक्टिव केस में लिख रहा था, तो अगर वर्ड गलत है तो हमारी सेंटेंस भी गलत होगा। आगे देखते हैं हम, दे सब्जेक्ट हो गया, किल्ड क्या हो गया, मेन वर्ब हो गया, मी क्या हो गया, हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। अब देखिए यहाँ पे दे जो हमारा सब्जेक्ट है वो सब्जेक्टिव केस में, मी जो है हमारा ऑब्जेक्ट है, क्योंकि हमने बोला है जो आई का जो ऑब्जेक्टिव केस होता है वो क्या होता है, मी होता है, तो मी ऑब्जेक्टिव केस में भी है। तो हमारा यहाँ पे वर्ड तो एकदम सही है, क्या सही है हमारा वर्ड तो एकदम सही, क्या यहाँ पे हमारा मीनिंग भी सही है, क्या मीनिंग भी सही है, दे किल्ड मी, उन्होंने मुझे मारा। अगर बाई चांस उन्होंने मुझे मार ही दिया, तो अगर मैं मर ही गया तो मैं कैसे किसी को बता सकता हूँ कि उन्होंने मुझे मारा। तो आपको समझ में आया कि ये जो मीनिंग है वो क्या हो गया हमारा, ये गलत हो गया। अगर हमारा मीनिंग गलत हो गया, क्योंकि आप बस खुद ही सोचिए कि दे किल्ड मी, ये प्रैक्टिकल तो लगता ही नहीं, उन्होंने मुझे मार दिया, ठीक है। अगर किसी ने मुझे मार दिया तो मैं किसी दूसरे बंदे को कैसे बना बता सकता हूँ, मैं भूत तो बन के उसे बताऊंगा नहीं, ठीक है। तो ये हमारा प्रैक्टिकली किस तरह से गलत है, मीनिंग के हिसाब से गलत है। वर्ड के हिसाब से बिल्कुल सही है, लेकिन मीनिंग के हिसाब से गलत है। और हमें दोनों ही चीज़ सही करनी होगी, वर्ड भी सही होना चाहिए हमारा, मीनिंग भी सही होनी चाहिए। अगर दोनों चीज़ सही है तो हमारा सेंटेंस सही है, अगर दोनों में से कोई भी एक चीज़ गलत है तो हमारा सेंटेंस हमारा गलत हो गया। नीचे देखते हैं हमारा दे क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया, ऑलमोस्ट हमारा एडवर्ब हो गई, ये एडवर्ब के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। किल्ड क्या हो गया, मेन वर्ब हो गई, मी क्या हो गया, हमारा ऑब्जेक्टिव केस हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, होम का रिप्लाई है, दे ऑलमोस्ट किल्ड मी, उन्होंने लगभग मुझे मार दिया था, ठीक है। आपने देखा होगा कई लोगों को अधमरा करके छोड़ देते हैं और वो बाद में हॉस्पिटल में जाके अपने रिश्तेदारों से या किससे भी बोलते हैं, पुलिस से बोलते हैं, उन्होंने लगभग मुझे मार दिया था। तो ऑलमोस्ट का यहाँ मतलब क्या आ रहा है, लगभग, ठीक है। और ये क्या है, वर्ड के हिसाब से बिल्कुल सही है, किसके हिसाब से सही है, वर्ड के हिसाब से। क्या ये मीनिंग के हिसाब से सही है? हमने बोला हाँ ये मीनिंग के हिसाब से सही है, दे ऑलमोस्ट किल्ड मी, उन्होंने लगभग मुझे मार दिया था। तो अगर ये वर्ड और मीनिंग दोनों के हिसाब से सही है तो हमारा सेंटेंस क्या होगा, हंड्रेड परसेंट ट्रू होगा, हंड्रेड परसेंट सही होगा। तो आज की सेवा हमारी यहीं समाप्त हुई। आप आगे की क्लासेस के लिए S S BISHT classes से जुड़े रहिएगा। आगे हम सेंटेंस को कैटेगराइज करेंगे अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर, ठीक है, कि अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे S S BISHT classes channel को।